महाराष्ट्र में जो भी प्रक्रिया है कुछ दिनों से चल रही है और अगर आप ध्यान से देखें तो जो हमारे शीर्ष नेता हैं उन्होंने कहा है कि इसमें समय लगेगा और अगर जब तक हम कई चीज़ों पर खासकर पाँच साल में सरकार क्या करेगी, जो तमाम विषय हैं, किसानों का विषय है, गरीबी का विषय है, सूखे के खिलाफ अच्छे मूलभूत संरचनाओं को बनाने का है, बम्बई की बिगड़ती हालत के बारे में है, बहुत से ऐसे विषयों पर मेरे ख्याल से चर्चा हो और अगर कोई कॉमन प्रोग्राम निकले जो मैं सुन रहा हूं उन पर चर्चा होकर एक ऐसा कार्यक्रम बने जो जनोन्मुखी हो, जनता के हित का हो और उस पर एक सरकार बने। मुझे लगता है इसी तरीके की कोशिशें चल रही हैं। बाकी आ, कैसे होता है, क्या नहीं होता है, गठबंधन होगा नहीं होगा, ये तो सब महाराष्ट्र कांग्रेस और हमारी महाराष्ट्र कांग्रेस लेजिस्लेटिव पार्टी इन लोगों के पे निर्णय है। जैसे पता चलेगा वैसे ही सबको मालूम पड़ जाएगा। ये तो दिखाता ही है ना कि कोई भी सरकारें इसमें रुचि नहीं करती हैं। और ये तो आप दिल्ली में भी देखिए, दिल्ली में भी जब मीटिंग हुई थी कोई नहीं आया था। और वही नहीं, आप खुद आम आदमी पार्टी को देख लीजिए, दिल्ली में इश्तहार छोड़ के क्या कर रही है आम आदमी पार्टी। कह रही है किसी और की गलती है, कोई किसानों पे डाल रहा है, कोई गरीबों पे डाल रहा है, कोई किसी पे डाल रहा है। मैं यही तो बार बार पूछता हूं, बल्कि कुछ दिनों पहले हमारी कुछ नागरिकों से चर्चा हो रही थी, नागरिक कह रहे थे कि साहब 2013 के पहले भी तो पराली जलती थी, तब ऐसी हालत क्यों नहीं थी जब तक कांग्रेस की सरकार थी दिल्ली में? तो कोई मुझसे बताए ना। आप ये आंकड़े वो आंकड़े पचास झूठ देते हैं और दिल्ली के बुद्धिजीवी अलग झूठे तथ्यों में मिलते घूमते हैं। हम तो ये पूछना चाह रहे हैं, ग्यारह बारह तेरह में भी मैं दिल्ली में था, तब क्यों नहीं हालत थी भाई? सरकारें बदलने के बाद ये हालत क्यों खराब हो गई? इन लोगों ने सबने मिलके, आम आदमी पार्टी हो, bjp के सांसद हो, जम के इलीगल कंस्ट्रक्शन करवाया है। हजारों करोड़ों का घोटाला हुआ है यहाँ के अनऑथराइज कॉलोनीज में। अपने वोट बैंक को बढ़ाने के लिए तमाम जगहों पर इलीगल कंस्ट्रक्शन, चाहे जेजे क्लस्टर्स हों, चाहे रिसेटलमेंट कॉलोनी हो, चाहे अनऑथराइज कॉलोनीज हो, चाहे ऑथराइज कॉलोनीज हो, उसमें हुआ, जिस कारण से बुरी हालत है शहर में। आपको कोई कुछ भी समझा दे, ये सीधे सीधे दिल्ली की सरकार और भारत की सरकार की विफलता के कारण है। बाकी कोई चाहे मन में, क्योंकि आपके ऊपर इन्होंने एक तरीके से भाई जिसको कहते हैं ना, एक रिश्वत दे रखी है बिजली पानी कम करने की, तो रिश्वत के चक्कर में आप चाहते हो कि हवा खराब रहे तो ठीक है। ये ये बिल्कुल पुरानी तौर तरीका है। यही आपको याद होगा कई बार भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ रिपोर्टें आई और जब उन्होंने कहा कि रिपोर्ट गलत है हम दोबारा करेंगे, तो यही आम आदमी पार्टी उनको सवाल करती थी। ये सरकार का पुराना तरीका है, जब रिपोर्टों में आप पकड़े जाते हो तो रिपोर्ट को ही खारिज करने लगो। अभी देखिए पांच दिन पहले एनएसएसओ की रिपोर्ट आई कि पहली बार सत्तर साल में देश में गरीबी बढ़ी है नरेंद्र मोदी के अंदर, और इन्होंने रिजेक्ट कर दिया उस रिपोर्ट। इसी तरह इन्होंने भी किया। ये तो नया तरीका है ना कि आप कोई भी चीज आए उसको खारिज कर दो, क्योंकि इश्तहारों में आप हजारों करोड़ों रुपए देते हो, मीडिया आपसे सवाल नहीं पूछती। देखिए ये बात वहां बहुत दिनों से असली में दिक्कत पुदुचेरी में वहां के उपराज्यपाल को लेकर है। किरण बेदी जी जब से गई हैं भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में काम करती रही हैं, और ये तो एक समझ लीजिए मेहनत और धैर्य और पराक्रम है नारायण स्वामी जी का, जो हमारे मुख्यमंत्री हैं, कि सबके बावजूद उन्होंने एक अच्छी सरकार चलाई है और उसके अच्छे नतीजे पुदुचेरी सरकार को भी आ रहे हैं।
पुदुचेरी में जो सेंटर स्टेट रिलेशन है वो थोड़ा सा दूसरे तरीके का है, लेकिन उसमें आज तक कभी दिक्कत किसी वहाँ के मुख्यमंत्री को नहीं आई, किसी भी एलजी के साथ। किरण बेदी जी का क्योंकि दिल्ली में बुरी तरह हार गई वो अन्ना आंदोलन के बाद, क्योंकि अन्ना आंदोलन में ही इनमें और केजरीवाल में आपस में बहुत ठनी रहती थी, उसके बाद भी ठन गई। तो अब वो मुझे लगता है कि हताश हैं, उनको कोई राजनीतिक करियर नहीं दिख रहा है, इसलिए अपनी राजनीति वहां कर रही है पुदुचेरी में।